बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे और आप सबकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। तो अभी हम लोग करने वाले हैं क्लास टेंथ के जो मंथली एग्जामिनेशन के मासिक परीक्षा है, होती है, ठीक है? तो उसी के हम लोग जो सितंबर में हुआ है एग्ज़ाम, सितंबर में आपका हाल फिलहाल में एग्ज़ाम हुआ है, तो इसके साइंस के पेपर का, यानी कि विज्ञान के पेपर का जो आपका सेक्शन बी का जो क्वेश्चन होता है, लघु उत्तरीय क्वेश्चन, जो लघु उत्तरीय प्रश्न, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जिसमें आपको एक से दस तक आपको दस क्वेश्चन मिलता है और आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच क्वेश्चन का ही आंसर करना होता है, ठीक है। तो अभी मैं आपको सभी के सभी दस क्वेश्चन, ठीक है, जितने भी दस क्वेश्चन हैं इसका मैं अभी आप लोग को सॉल्यूशन, इसका आंसर मैं आपको बताऊंगा और अगली वीडियो में मैं आप लोग को दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चंस का आंसर भी बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ इस वीडियो की लिंक को भी शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आपका है, किसी बिंदु पर विद्युत विभव, ठीक है, विद्युत लिखा गया है, ठीक है, से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर लिख लीजिएगा कि किसी बिंदु पर विद्युत विभव उस कार्य को दर्शाता है जो एक इकाई आवेश को अनंत से उस बिंदु तक लाने में किया जाता है, इसे वोल्ट में मापा जाता है। तो इसका ये एक आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टू है, प्रतिरोध की उत्पत्ति का कारण क्या है? ठीक है, ध्यान से क्वेश्चन समझिएगा, यहाँ पर उत्पत्ति का कारण पूछा जा रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट तो नेक्स्ट एग्जाम में कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो उसका आंसर क्या लिखना है आपको, प्रतिरोध की उत्पत्ति का कारण ये है कि जब विद्युत धारा धातु में बहती है तो धातु के परमाणु इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह में बाधा डालते हैं, इस टकराव के कारण प्रतिरोध उत्पन्न होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका है, अमीटर और वोल्टमीटर, एमीटर और वोल्टमीटर का उपयोग समझाएं। तो इसका आंसर लिख लीजिएगा। देखो यहाँ अमीटर का पहले हमने बताया है, इसका उपयोग किसी परिपथ में बहने वाली विद्युत धारा को मापने के लिए किया जाता है, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट, विद्युत धारा को मापने के लिए किया जाता है, ठीक है, विद्युत धारा को। लेकिन वोल्टमीटर क्या होता है, इसका उपयोग किसी परिपथ के दो बिंदुओं के बीच विद्युत विभव को, यानी कि पोटेंशियल डिफरेंस को मापने के लिए किया जाता है। फर्क समझ में आ गया। इसके बाद आपका जो अगला क्वेश्चन है, प्रतिरोधों का संयोजन क्या है, यह कितने प्रकार से होता है? तो इसका उत्तर लिखिएगा, प्रतिरोधों का संयोजन वह प्रक्रिया है जिसमें एक से अधिक प्रतिरोधों को एक साथ जोड़ा जाता है। ये दो प्रकार से होता है। कौन सा? तो एक है आपका श्रेणी क्रम, यानी कि मैंने इंग्लिश में लिख दिया सीरीज, और एक आपका समांतर क्रम, यानी कि पैरेलल कॉम्बिनेशन हो गया, ठीक है, श्रेणी में और समानांतर, ठीक है।
इसके बाद आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है धातु एवं अधातु में एक अंतर बताइए। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया आपके लिए। देखो धातु क्या है, विद्युत और ऊष्मा के अच्छे चालक होते हैं जैसे कि तांबा, ठीक है। इसके बाद है अधातु विद्युत और ऊष्मा के कुचालक होते हैं जैसे कि सल्फर, ठीक है ना। चलिए उसका अगला क्वेश्चन है भर्जन क्या है। भर्जन क्या है एक उदाहरण देकर समझाइए। तो भर्जन वह प्रक्रिया है जिसमें धातु के सल्फाइड अयस्क, धातु के सल्फाइड अयस्क को हवा में गर्म करके ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है। उदाहरण, तांबे के सल्फाइड यानी कि सी यू एस का भर्जन कर उसे तांबे के ऑक्साइड सी यू ओ में बदला जाता है। तो यहाँ पर सिर्फ हम भर्जन की डिफिनेशन ही मैंने नहीं बताया है, भर्जन की डिफिनेशन यहाँ से लेकर यहाँ तक हो गया और ये उदाहरण कह रहा था तो उदाहरण मैंने ये दे दिया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्रगलन, प्रगलन में गालक की क्या भूमिका होती है? तो प्रगलन के दौरान गालक अयस्क में से अशुद्धियों को अलग करने के लिए प्रयुक्त होता है, ठीक है। प्रगलन के दौरान क्या होता है, तो गालक, यहाँ पे देखो प्रगलन में गालक की क्या भूमिका है, यानी कि गालक का पूछा जा रहा है। तो ये कह रहा है कि प्रगलन जब करते हैं तो उस दौरान गालक अयस्क में से अशुद्धियों को अलग करने के लिए प्रयुक्त होता है। बात समझ में आ गई कि गालक का काम क्या है, तो अयस्क में यानी कि ओर में से अशुद्धियों को, इम्प्योरिटीज़ को अलग करने के लिए प्रयुक्त होता है। ये अशुद्धियों को स्लैग में बदल देता है, ठीक है, जो अयस्क से अलग हो जाता है, ठीक है। आठवां क्वेश्चन आपका है, मेंडल का प्रथम नियम क्या कहलाता है? तो मेंडल का प्रथम नियम समानता का नियम यानी कि लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कहलाता है, जो कहता है कि एक जीव के दो जीन प्रजनन के समय अलग हो जाते हैं और संतान में एक जीन पिता से और एक माता से आता है। इसके बाद आपका है विभिन्नता के दो प्रमुख प्रकार कौन है? तो विभिन्नता के दो प्रमुख प्रकार हैं आपका, एक हो गया आनुवांशिक विभिन्नता और पर्यावरणीय विभिन्नता, जेनेटिक वेरिएशन और एनवायरमेंटल वेरिएशन। इसके बाद आपका है लिंग क्रोमोसोम क्या है? तो लिंग क्रोमोसोम वे क्रोमोसोम होते हैं जो जीव के लिंग का निर्धारण करते हैं। मनुष्यों में यह एक्स और वाई क्रोमोसोम होते हैं, एक्स एक्स महिला और वाई वाई पुरुष लिंग निर्धारित करते हैं। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। तो यहाँ पर मैंने आपका जो 10 क्वेश्चन था उस दसों क्वेश्चन को मैंने समझा दिया है, ठीक है। आई होप कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। अगली वीडियो में हम लोग इसी के, यानी कि अभी तो मैंने आपको लघु उत्तरीय का बताया है, अगर आप लोग चाहेंगे तो अगली वीडियो में मैं इसका जो दीर्घ उत्तरीय यानी कि लॉन्ग आंसर 11 से 15 तक का जो है इसको मैं समझा दूंगा। इसका जो भी आंसर होगा वो मैं लिख दूंगा। लॉन्ग आंसर है तो थोड़ा सा ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें आप ऐसी सीखेंगे जो आपको ऑब्जेक्टिव में मदद करेगी, ठीक है। तो वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में बताइएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, बच्चों के साथ शेयर कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता हूँ फिर आपसे अगली वीडियो में, तब तक आप सब अपना अपना ध्यान रखिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी बच्चों का बहुत बहुत शुक्रिया।